डाउनलोड करें AstroSage कुंडली ऐप और तुरंत पाएँ 50 पेज की कुंडली बिल्कुल मुफ्त।
नमस्कार, आप देख रहे हैं AstroSage TV और मैं हूं आपका अपना एस्ट्रो गुरु मृगांक। आज हम बात करेंगे साप्ताहिक राशिफल 2 से लेकर 8 अक्टूबर 2017 की और जानेंगे क्या है विशेष इस सप्ताह प्रत्येक राशि के जातक के लिए। लेकिन हम आगे बढ़ें उससे पहले यदि अभी तक भी आपने हमारे YouTube channel AstroSage TV को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया अभी कीजिए और इस वीडियो को देखने के बाद आपको पसंद आती है तो इसे लाइक और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। साथ ही यदि आप हमसे संपर्क करना चाहते हैं तो नीचे दिए हुए लिंक पर क्लिक करके आप हमसे जुड़ सकते हैं। तो आइए जानते हैं साप्ताहिक राशिफल 2017 में 2 से लेकर 8 अक्टूबर के बारे में। सबसे पहले मेष राशि। इस सप्ताह आपको उच्च लाभ मिलने की संभावना होगी। काम की अधिकता के चलते आप व्यस्त रहेंगे। पारिवारिक जीवन को लेकर थोड़े परेशान भी रह सकते हैं। बच्चों का स्वभाव थोड़ा सा शरारती रहेगा। छात्रों के आत्मविश्वास में कुछ कमी आ सकती है, हालांकि पढ़ाई में उनकी मेहनत देखी जा सकेगी। भाई बहनों के साथ किसी प्रकार की कहासुनी हो सकती है। लोग आपकी मेहनत को शायद इस समय नज़रअंदाज करें, लेकिन इस बात की चिंता को छोड़कर आप अपने प्रयासों को जारी रखें। आने वाला समय आपका है। प्रेम फल की बात करें तो सप्ताह आपके लिए रोमांच से परिपूर्ण होगा और शुरुआत से लेकर अंत तक सिलसिला बना रहेगा। आप अपने लव पार्टनर के साथ कहीं डिनर, मूवी या फिर कहीं घूमने भी जा सकते हैं। विवाहित लोगों के लिए भी सप्ताह खास रहेगा। रिश्ते में मजबूती आएगी और जीवन साथी को किसी प्रकार की उपलब्धि हासिल हो सकती है। भाग्य स्टार के रूप में आपको मिलते हैं 5 में से 4 स्टार और उपाय के रूप में छोटी कन्याओं का आशीर्वाद लें और उन्हें मिष्ठान प्रसाद के रूप में बांटें। वृषभ राशि। सप्ताह की शुरुआत में आप अपने काम के साथ साथ घर पर भी ध्यान देंगे। पारिवारिक जीवन में आपको मिश्रित परिणाम प्राप्त होंगे, हालांकि इस दौरान आपको किसी भी तरह के आर्ग्यूमेंट से बचना होगा। छोटी दूरी की यात्राएं आपके लिए लाभकारी रहेंगी। वहीं सफलता पाने के लिए आपको थोड़ा कठिन परिश्रम भी करना पड़ेगा। आपकी आय सामान्य रहेगी, परंतु आपके खर्चों में भी वृद्धि की संभावना होगी। घर के नवनिर्माण अथवा उसकी साज सज्जा में धन खर्च हो सकता है। यदि बात करें आपके प्रेम फल की तो प्रेम जीवन में मिले जुले परिणाम मिलेंगे। सप्ताह की शुरुआत अच्छी रहेगी और सप्ताह के बीच में आपको अच्छे परिणाम मिलेंगे, लेकिन वीकेंड आपको मायूस कर सकता है। प्रियतम के साथ आप अपनी भावनाओं को शेयर करेंगे। वैवाहिक जीवन में किसी तरह का विवाद सामने आ सकता है, हालांकि दोनों के बीच प्यार बना रहेगा। भाग्य स्टार के रूप में आपको मिलते हैं 5 में से 3.5 स्टार और उपाय के रूप में मंगलवार के दिन अनार का दान करना आपके लिए उत्तम रहेगा। मिथुन राशि।
आपको मानसिक तनाव रह सकता है और विशेष रूप से आपको वाहन चलाते समय सावधानी बरतनी चाहिए। इस समय आपका बौद्धिक विकास होगा और पूरा सप्ताह आपके बौद्धिक विकास में लगेगा। आपकी आमदनी में वृद्धि के संकेत हैं। वहीं पारिवारिक जीवन में भी सब कुछ अच्छा ही रहेगा। छात्रों का ध्यान अपनी पढ़ाई की ओर लगेगा और बच्चे बड़ों की आज्ञा का पालन करेंगे। भाई बहनों के लिए भी सप्ताह अनुकूलता लिए हुए है। आपको स्वास्थ्य लाभ मिलेगा और स्पोर्ट्स में आपकी रुचि बढ़ेगी। यदि बात करें आपके प्रेम फल की तो सप्ताह प्रेम जीवन के लिए शानदार रहने वाला है। किसी के साथ नए रिलेशनशिप की शुरुआत भी हो सकती है। सप्ताह के मध्य में आप अपने विवाह के बारे में भी सोच सकते हैं। वहीं शादीशुदा जातकों के लिए सप्ताह शांतिपूर्ण रहेगा। जीवन साथी के द्वारा किसी प्रकार का लाभ भी संभव है। भाग्य स्टार के रूप में आपको मिलते हैं पाँच में से चार स्टार और उपाय के रूप में गरीबों को कंबल बांटें आपके लिए उत्तम रहेगा। कर्क राशि। निर्णय लेते समय आप भ्रम की स्थिति में रहेंगे। कार्य क्षेत्र में आपको अपने व्यवहार को सभ्य बनाए रखना होगा। इस दौरान आप अपशब्दों का प्रयोग कर किसी की भावनाओं को ठेस पहुँचा सकते हैं। वहीं घर में सुख शांति बनी रहेगी और करियर में भी उन्नति होगी। सरकार अथवा उच्च अधिकारियों से आपको लाभ मिल सकता है। छोटी दूरी की यात्राएँ आपके लिए सुखद रहेंगी। समाज में भी आपका मान सम्मान बढ़ेगा। यदि बात करें आपके प्रेम फल की तो प्रेम के मामलों के लिए सप्ताह मिला जुला रहने वाला है। सप्ताह की शुरुआत थोड़ी कमज़ोर रहेगी, लेकिन सप्ताह के बीच में आपको अच्छे परिणाम मिलेंगे। सप्ताहांत तक अच्छे परिणामों का सिलसिला जारी रहेगा। बस एक दूसरे पर शक करने से बचें और वैवाहिक जीवन में छोटे मोटे विवाद सामने आ सकते हैं। भाग्य स्टार के रूप में आपको मिलते हैं पाँच में से साढ़े तीन स्टार और उपाय के रूप में भगवान शिव की आराधना करें और उन्हें चंदन चढ़ाएँ। सिंह राशि। आपको मानसिक थकान हो सकती है, मन में किसी के प्रति वासनात्मक विचार भी आ सकते हैं। घरेलू जीवन को लेकर आप असंतुष्ट रह सकते हैं। लंबी दूरी की यात्रा के योग बनते हैं। खर्च के साथ साथ आमदनी भी बढ़ेगी। बच्चों और छात्रों के लिए सप्ताह बढ़िया गुजरेगा। बड़े भाई बहनों अथवा सीनियर्स के द्वारा आपको किसी प्रकार की सहायता भी प्राप्त हो सकती है। धन संचय करने में आप कामयाब रहेंगे। बस अपनी वाणी पर नियंत्रण रखें। बात करें यदि आपके प्रेम फल की तो प्रेम के मामलों के लिए सप्ताह अच्छा रहेगा। हालाँकि शुरुआत थोड़ी कमज़ोर रहेगी, लेकिन मध्य एवं सप्ताहांत अनुकूल दिखाई दे रहे हैं। किसी के साथ नई रिलेशनशिप की शुरुआत हो सकती है। प्रियतम के साथ रोमांस करने का मौका मिलेगा। शादीशुदा जातकों को बहस और अहंकार से बचना होगा। भाग्य स्टार के रूप में आपको मिलते हैं पाँच में से चार स्टार और उपाय के रूप में केले के वृक्ष की पूजा करें एवं अपनी कलाई में पीला धागा पहने। कन्या राशि।
गूढ़ विज्ञान, आध्यात्मिक मंत्रों एवं किसी भाषा को सीखने में आपकी रुचि बढ़ेगी। कार्य क्षेत्र में मेहनत आपको अच्छे परिणाम दिलाएगी। आगे बढ़ने के लिए आपके पास कई मौके आएंगे। विभिन्न स्रोतों से भी आपको लाभ संभव है। आपके खर्चों में वृद्धि की संभावना दिखती है। बच्चों का स्वभाव थोड़ा चिड़चिड़ा हो सकता है और छात्रों का पढ़ाई से मन भटक सकता है। अपने वासनात्मक विचारों पर नियंत्रण रखें। बात करें अगर आपके प्रेम फल की, तो प्रेम के संबंध में मिले जुले परिणाम मिलेंगे। सप्ताह की शुरुआत थोड़ी धीमी रहेगी, जबकि मध्य और अंत अनुकूल दिखाई दे रहा है। इस समय आपको रोमांस करने का भरपूर मौका मिलेगा। साथ में कहीं लॉन्ग ड्राइव पर भी जाया जा सकता है। वहीं वैवाहिक जीवन में जीवन साथी की सेहत में थोड़ी कमी नजर आ सकती है, इसलिए उनकी सेहत का विशेष ध्यान रखें। भाग्य स्टार के रूप में आपको मिलते हैं पाँच में से चार स्टार और उपाय के रूप में प्रतिदिन गौ माता को हरा चारा खिलाइए, आपके लिए उत्तम रहेगा। तुला राशि। इस सप्ताह आपको मिले जुले परिणाम मिलेंगे। आप बेहद सोच समझकर कोई भी फैसला लेंगे। पारिवारिक जीवन में किसी तरह की समस्या आ सकती है। माताजी की सेहत में गिरावट देखी जा सकती है। कार्य क्षेत्र में काम का बोझ थोड़ा ज़्यादा रह सकता है। किसी प्रोफेशनल ट्रिप के कारण आप विदेश यात्रा या लंबी यात्रा पर भी जा सकते हैं। विभिन्न स्रोतों से आपको लाभ प्राप्त होगा। छात्र परीक्षा के लिए जमकर मेहनत करेंगे और आपके बच्चों का स्वभाव अच्छा रहेगा। यदि बात करें आपके प्रेम फल की, तो प्रेम के लिए सप्ताह अच्छा रहेगा। साथ में सिनेमा देखा जा सकता है। लॉन्ग ड्राइव का विकल्प भी खुला रहेगा। सप्ताह की शुरुआत को छोड़कर मध्य और अंत बढ़िया रहने के संकेत दे रहा है। जीवन साथी के द्वारा किसी तरह का लाभ मिल सकता है। किसी शानदार जगह पर पिकनिक मनाने के लिए भी जा सकते हैं। इससे आपके संबंधों में मधुरता आएगी। भाग्य स्टार के रूप में आपको मिलते हैं पाँच में से चार स्टार और उपाय के रूप में माँ दुर्गा की आराधना करें और उन्हें चुनरी तथा लाल चूड़ियाँ चढ़ाने के साथ सफ़ेद रंग की मिठाई का भोग लगाएं। वृश्चिक राशि। काम के प्रति आप दृढ़ निश्चयी रहेंगे। यात्रा आपके लिए शुभकारी रहेगी। कई स्रोतों से धन लाभ होने की संभावना है। घरेलू जीवन में किसी तरह का उतार चढ़ाव नजर आ सकता है। इस दौरान अपने गुस्से पर नियंत्रण रखें और बहस करने से बचें। माताजी की सेहत में कोई कमी आ सकती है। छात्र उच्च शिक्षा हेतु विदेश जा सकते हैं। कार्य क्षेत्र में सीनियर्स आपकी मदद करेंगे। अपने सहयोगियों पर ज़्यादा भरोसा ना करें। भाई बहनों से किसी प्रकार की कहासुनी हो सकती है, इसलिए उनसे प्रेम पूर्वक व्यवहार करें। प्रेम फल की बात करें तो सप्ताह आपको मिश्रित परिणाम प्राप्त होंगे। सप्ताह की शुरुआत तो अच्छी रहेगी, परंतु अंत में आपको सामान्य परिणाम मिल सकते हैं। यदि आप किसी के साथ लॉन्ग डिस्टेंस रिलेशनशिप में हैं तो सप्ताह आपके लिए अनुकूल रहेगा। वैवाहिक जीवन में जीवन साथी पर विश्वास बनाए रखें और साथ ही आप उनके विश्वास पर भी खरे उतरें। भाग्य स्टार के रूप में आपको मिलते हैं पाँच में से चार स्टार और उपाय के रूप में भगवान श्री हरि विष्णु की पूजा करें और उन्हें लाल पुष्प अर्पित करें। धनु राशि।
काम के प्रति आपके अंदर जोश और उत्साह बना रहेगा। दृढ़ संकल्प के साथ आप काम को पूरा करेंगे। आपको उच्च लाभ प्राप्त होने के योग बनते हैं। यात्राएँ आपके लिए लाभकारी सिद्ध होंगी। अपनी बौद्धिक क्षमता के कारण आपको अच्छे परिणाम प्राप्त होंगे। कार्य क्षेत्र में सीनियर्स आपको आगे बढ़ाने में मदद करेंगे। घरेलू जीवन में भी सुख शांति बनी रहेगी। छात्र उत्साह के साथ अपनी पढ़ाई पर फोकस करेंगे। दोस्तों अथवा फैमिली के साथ कहीं पिकनिक पर जा सकते हैं। वाहन चलाते समय थोड़ी सावधानी बरतें। यदि बात करें आपके प्रेम फल की तो सप्ताह आपके लिए अच्छा रहेगा और प्रारंभ में ही आपको इसका आभास हो जाएगा। सप्ताह के अंत में आपको साथी के साथ रोमांस करने का भरपूर मौका मिलेगा। उनके साथ किसी सुहावने सफ़र पर भी जाया जा सकता है। वैवाहिक जीवन के लिए भी सप्ताह अच्छे संकेत दे रहा है। आप जीवन साथी की भावनाओं की कद्र करेंगे और आपको उनका सहयोग भी प्राप्त होगा। भाग्य स्टार के रूप में सप्ताह आपको मिलते हैं पाँच में से चार स्टार और उपाय के रूप में अपने घर की छत को साफ सुथरा रखें और बुधवार की शाम को काले तिल दान करें। मकर राशि, आपको इस सप्ताह मिश्रित परिणामों की प्राप्ति होगी और घर में सुख शांति बनी रहेगी। आप अपने काम और निजी जीवन में बैलेंस बनाने में सफल रहेंगे। अपने वासनापटक विचारों पर काबू रखें। बिजनेस पार्टनर के साथ किसी तरह का मतभेद हो सकता है। छात्र पूरी लगन के साथ अपनी पढ़ाई पर ध्यान देंगे। आपको भाई बहनों का सहयोग भी प्राप्त होगा। साथ ही अचानक आपको लाभ अथवा धन की हानि भी संभव है। धन निवेश सोच समझ कर करें। बात करें यदि आपके प्रेम फल की, तो सप्ताह की शुरुआत बहुत ही बेहतरीन रहेगी। वीकेंड भी प्यार के मामलों के लिए अच्छे रहने का वादा कर रहा है। आप अपने प्रियतम के साथ किसी रेस्टोरेंट पर लंच अथवा डिनर के लिए जा सकते हैं। इस समय मर्यादा के दायरे में रहें। जीवन साथी के साथ किसी प्रकार की गलतफहमी हो सकती है, इसे तत्काल दूर करें। भाग्य स्टार के रूप में आपको मिलते हैं पाँच में से साढ़े तीन स्टार और उपाय के रूप में शनिदेव की आराधना करें और उन्हें नीले पुष्प चढ़ाएं। कुंभ राशि, कार्य क्षेत्र में काम का बोझ रह सकता है और काम के दबाव के कारण आपको मानसिक तनाव भी रह सकता है, परंतु यदि आप कड़ी मेहनत के साथ कार्य करते रहेंगे तो आपको सफलता अवश्य ही मिलेगी। करियर में उन्नति होगी और शत्रुओं पर आप विजय प्राप्त करेंगे। व्यापार में साझेदारी आपके लिए फायदेमंद रहेगी। दान धर्म के कार्यों में आपकी रुचि बढ़ सकती है। पिताजी को किसी प्रकार की उपलब्धि प्राप्त होने की संभावना है। बच्चों की सेहत का ख्याल रखें। अचानक आपको आर्थिक लाभ मिलने की संभावना है। बात करें आपके प्रेम फल की, तो प्रेम के मामलों के लिए पूरा सप्ताह उत्तम रहेगा। हालाँकि अपने प्रियतम से आपको छुप छुप कर मिलना होगा, क्योंकि कुछ लोग आप पर नज़र रख सकते हैं। वैवाहिक जीवन में आनंद आएगा। जीवन साथी के साथ रोमांस करने का भरपूर मौका भी मिलेगा। आप दोनों सप्ताह का पूरा आनंद लेंगे। हालाँकि बहसबाजी से बचना होगा। भाग्य स्टार के रूप में सप्ताह आपको मिलते हैं पाँच में से साढ़े तीन स्टार और उपाय के रूप में प्रतिदिन माँ दुर्गा की मन से आराधना करें। मीन राशि, आपके खर्चों में वृद्धि संभव है। करियर में उतार चढ़ाव की परिस्थितियाँ आ सकती हैं। सेहत में थोड़ी गिरावट देखी जा सकती है। कठिन परिश्रम से आपको लाभ प्राप्त होगा। विदेशी संबंधों से भी लाभ होने के योग हैं। विपरीत लिंग के लोगों अथवा भाई बहनों से आपका मतभेद हो सकता है। आपका पारिवारिक जीवन अच्छा रहेगा। आप अपने विरोधियों पर हावी रहेंगे। आमदनी में स्थिरता नजर आएगी। बात करें प्रेम फल की तो प्रेम के मामलों के लिए सप्ताह मिला जुला रहेगा। सप्ताह की शुरुआत सामान्य रहेगी, परंतु इसका मध्य एवं अंत आपके लिए बेहतरीन साबित होगा। प्रेम साथी के साथ किसी जगह घूमने जाया जा सकता है। दोनों के बीच संवाद बना रहेगा। यदि आप अपने प्रियतम के साथ अपने भविष्य के बारे में योजना बना रहे हैं तो बीच में अहम को बिल्कुल भी जगह ना दें। भाग्य स्टार के रूप में सप्ताह आपको मिलते हैं पाँच में से साढ़े तीन स्टार और उपाय के रूप में मछलियों और चींटियों को भोजन दें, आपके लिए उत्तम रहेगा। तो दोस्तों, ये था साप्ताहिक राशिफल दो से लेकर आठ अक्टूबर 2017। इसी तरह हमारे अन्य वीडियो देखने के लिए आप डाउनलोड कर सकते हैं AstroSage कुंडली ऐप को और अपने भविष्य की विभिन्न जानकारियाँ प्राप्त कर सकते हैं। हमारा यूट्यूब चैनल है AstroSage टीवी, उससे भी आप हमसे जुड़ सकते हैं, उसे सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए। पुनः आप सभी को इस त्योहारी सीजन की हार्दिक शुभकामनाएं। आपका अपना एस्ट्रो गुरु मृगांक।